हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल yahoobaba पे। css के इस वीडियो कोर्स में आप एक नई प्रॉपर्टी सीखने वाले हैं जिसका नाम है टेक्स्ट रैप। देखिए यहाँ पर हमारे पास एक डिव है और उसके अंदर कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि इस डिव की एक फिक्स्ड विड्थ है, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। अब इसमें हुआ क्या, जैसे ये टेक्स्ट यहाँ पर खत्म हुआ तो ये रैप होके नेक्स्ट लाइन में आ गया। ये एक्चुअल में ऐसे ही काम करता है। आपको ये बात ऑलरेडी पता है कि टेक्स्ट हमेशा यहाँ से राइट साइड से रैप होके नेक्स्ट लाइन में आ जाता है। अब जो ये टेक्स्ट रैप हो रहा है इसकी भी हम स्टाइलिंग कर सकते हैं कि इस टेक्स्ट को रैप करते हुए दिखाना कैसे है, मतलब कि इसकी लुक कैसे करनी है। ये काम हम पहले नहीं कर सकते थे, तो इसी के लिए css में एक नई प्रॉपर्टी इंट्रोड्यूस हुई है जिसका नाम है टेक्स्ट रैप। टेक्स्ट रैप की बेसिकली तीन वैल्यूज हैं। सबसे जो डिफॉल्ट वैल्यू है उसका नाम है wrap. Wrap basically default value है, तो इसको यूज करने से बेसिकली आपको कोई डिफरेंस नहीं दिखेगा। जैसे हमारा टेक्स्ट नॉर्मली रैप होता है ये बिल्कुल वैसे ही होता रहेगा। इसकी जो सेकंड वैल्यू है उसका नाम है बैलेंस। बैलेंस में बेसिकली होता क्या है, आपका टेक्स्ट वहीं से ऑटोमेटिकली ब्रेक हो जाएगा जहां पर सेकंड लाइन का कंटेंट खत्म होना होगा। मतलब कि अगर आपकी टेक्स्ट में लाइन जितनी भी रैप हो रही होंगी वो बिल्कुल एंड टू एंड, मतलब कि इनका जो एंड पॉइंट होगा बिल्कुल सेम जगह पे होगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। मगर ऊपर में ऐसा नहीं था, इसका एंड यहाँ पे खत्म हो रहा था और सेकंड लाइन का एंड यहाँ पे हो रहा था, मगर बैलेंस में सारी लाइन बैलेंस में रहती हैं। इसके बाद इसमें थर्ड वैल्यू है जिसका नाम है यहाँ पर नो रैप। नो रैप का बेसिकली मतलब क्या है कि अगर आप अपने टेक्स्ट को रैप ही नहीं करना चाहते तो उसमें क्या होगा, आपके डिव की जो विड्थ है बिल्कुल यहीं खत्म हो चुकी है, मगर जो टेक्स्ट है वो इससे ओवरफ्लो करके बाहर चला जाएगा क्योंकि उसको रैप नहीं होना। तो यही इसकी तीन वैल्यूज हैं। इन तीनों वैल्यूज में से जो सबसे पॉपुलर वैल्यू है वो है बैलेंस, क्योंकि उसमें जो टेक्स्ट है वो बैलेंस रहता है। मगर इसको भी हम बेसिकली ज्यादातर यूज करते हैं अपने एचटीएमएल के हेडिंग टैग्स के साथ, जैसे H1 से लेकर H6 तक जितने भी हेडिंग टैग्स आते हैं उसमें हम इसे यूज करते हैं। पैराग्राफ्स में हम इसे यूज नहीं करते क्योंकि उसमें वैसे रिजल्ट नहीं मिलते हैं जैसे हम सोच रहे होते हैं। मैं ये सभी आपको प्रैक्टिकल चेक करके दिखाऊंगा। तो ये अब शुरू करते हैं प्रैक्टिकल। यहाँ पर देखिए मैंने अपना वेब एडिटर ओपन कर लिया और यहाँ पर मैंने एक बेसिक एचटीएमएल की फाइल बनाई है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ब्राउजर में। यहाँ पर मैंने क्या किया, बेसिकली मैंने यहाँ पर दो हेडिंग्स ली हैं और दोनों पे अलग-अलग क्लास लगाई है, बैलेंस और अनबैलेंस। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं इसमें एक डमी टेक्स्ट भी डाला हुआ है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी मैंने स्टाइलिंग करने के लिए इन दोनों को अलग-अलग बैकग्राउंड कलर दिया और इसको कलर भी दिया और इन दोनों हेडिंग्स पे अभी मैंने कोई भी अलग से स्टाइलिंग नहीं की है टेक्स्ट रैप की। तो आप देख सकते हैं कि दोनों का जो टेक्स्ट है बिल्कुल एंड तक जा रहा है फर्स्ट लाइन में और उसके बाद नीचे आ रहा है। यहाँ पे ये देखिए यहाँ जगह खत्म हो गई थी क्योंकि यहाँ लॉन्ग टेक्स्ट था तो ये नीचे आ गया। तो ये बिल्कुल ऐसे ही काम करता है। अब मैं यहाँ पर आपको टेक्स्ट रैप की बैलेंस वैल्यू को यूज करके दिखाता हूँ। तो उसके लिए मेरे को क्या करना है, मैं यहाँ पे आता हूँ जहाँ बैलेंस लिखा हुआ है वहां पर मैं अपनी प्रॉपर्टी को यूज करने वाला हूँ टेक्स्ट रैप।
और इसकी वैल्यू लेने वाला हूँ बैलेंस। मैंने यहाँ पर फाइल को सेव किया। ये देखिए, यहाँ पर आपको डिफरेंस नजर आ रहा होगा कि जो दोनों लाइनें हैं उनका एंड बिल्कुल सेम ही जगह पे एंड हो रहा है, मतलब कि खत्म हो रहा है यहाँ पे, मगर जो हमारा डिफॉल्ट यहाँ पर रैप हो रहा है वो आगे पीछे हो रही है लाइंस। मैं इस पेज को रिस्पॉन्सिव भी करके दिखाता हूँ आपको। तो मैं यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ इंस्पेक्ट, और यहाँ पर आप देख रहे हैं मोबाइल, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर मैंने फायरफॉक्स ब्राउजर ओपन किया हुआ है, मैं आपको पहले बता रहा हूँ। अब देखिए मैं इस पेज को रिस्पॉन्सिव कर रहा हूँ यहाँ पर। ये देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर फिर से टेक्स्ट ब्रेक हुआ, आप देख रहे हैं। अनबैलेंस में आप देख रहे हैं हर साइड पे अलग-अलग जगह पे खत्म हो रहा है, मगर यहाँ पे थोड़ा सा बैलेंस करने की इसने कोशिश की है। यहाँ पर टेक्स्ट थोड़ा सा लॉन्ग था तो इसने यहाँ पर खत्म किया और नेक्स्ट लाइन पे यहाँ पे आ रहा है। इसको थोड़ा सा और छोटा करके दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पर ये फिर से बैलेंस हो गया, मगर ये अनबैलेंस टेक्स्ट है। आप देख रहे हैं अलग-अलग जगह पे खत्म हो रहा है। ये देखिए, तो ये होता है हमारा बैलेंस। अब अनबैलेंस में मैं आपको यूज करके दिखाता हूँ इसकी जो डिफॉल्ट वैल्यू है जिसका नाम है रैप। रैप अगर आप लगाते भी हैं और नहीं भी लगाते तो उसमें कोई डिफरेंस नहीं दिखेगा आपको। text-wrap की एक वैल्यू है जिसका नाम है रैप, ये इसकी डिफॉल्ट वैल्यू है। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कोई भी डिफरेंस नहीं है, जैसा हमें पहले दिख रहा था अभी भी वैसे ही दिख रहा है। तो उसको लगाने का कोई यूज नहीं है बेसिकली। अगर आप नहीं लगाना चाहते text-wrap तो इसकी वैल्यू दे सकते हैं रैप। तो आप देख सकते हैं जैसे पहले दिख रहा था बिल्कुल वैसे ही दिख रहा है, मगर जो ऊपर वाला टेक्स्ट है आप देख रहे हैं हेडिंग में, वो है बैलेंस। अब इसकी थर्ड वैल्यू को भी मैं आपको यूज करके दिखाता हूँ जिसका नाम है नो रैप। नो रैप में बेसिकली होता क्या है, यहाँ पर कोई भी टेक्स्ट जो है वो रैप नहीं करेगा, वो बेशक ओवरफ्लो करके स्क्रीन से बाहर चला जाएगा मगर वो रैप नहीं करेगा। यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और आप यहाँ पे देख रहे हैं यहाँ पर कुछ भी नहीं हुआ। ऐसा क्यों है? क्योंकि अभी जो इसकी नई वैल्यू है ये नो रैप, इसको फायरफॉक्स सपोर्ट नहीं करता। तो यही सेम फाइल मैं आपको क्रोम में ओपन करके दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने वही सेम फाइल अपने क्रोम ब्राउजर में ओपन कर चुका हूँ। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी ये टेक्स्ट फुल विड्थ में आ रहा है क्योंकि हमारी स्क्रीन की विड्थ जो है काफ़ी ज़्यादा है। अब यहाँ पर मैं इसे रिस्पॉन्सिव करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैं राइट क्लिक करके करूँगा इंस्पेक्ट, और अब मैं इसे जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो ऊपर वाला पैराग्राफ है उसमें टेक्स्ट जो हो रहा है बैलेंस हो रहा है text-wrap की हेल्प से, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें से डाटा जो है ओवरफ्लो करके बाहर चला गया। ये देखिए मैं इसे और छोटा करता हूँ, आप देख सकते हैं कि डाटा राइट साइड में ओवरफ्लो करके इस पैराग्राफ से बाहर चला गया।
तो ये होता है नो रैप। नो रैप की जो वैल्यू है ये अभी क्रोम में, सफारी में और ओपेरा में वर्क कर रही है। फायरफॉक्स में अभी इसकी सपोर्ट नहीं आई है। फायरफॉक्स में अभी सिर्फ बैलेंस की ही सपोर्ट आई है, जैसे कि आप ऊपर देख रहे हैं। मैंने यहाँ पर वापस से अपना फायरफॉक्स ओपन कर लिया। अब मैं जो ये पैराग्राफ है इसमें एक विड्थ भी सेट करके दिखाता हूँ, एक मैक्सिमम विड्थ। तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पर आता हूँ, जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पर ले लेता हूँ 500 पिक्सल। अब यही सेम विड्थ मैं अनबैलेंस वाले पे भी आपको लगा के दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया। ये देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ऊपर वाला जो टेक्स्ट है वो बैलेंस है। मैं इसको और छोटा करके दिखाता हूँ आपको। ये देखिए यहाँ पर ये बैलेंस हो रहा है और ये अनबैलेंस है नीचे वाला। मैं इसकी विड्थ थोड़ी सी बढ़ा के भी दिखा देता हूँ आपको, 600, 600। यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया। ये देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा है ऊपर जो टेक्स्ट आ रहा है बैलेंस है। ये जो टेक्स्ट बैलेंस होता है ये हमारा टेक्स्ट अलाइन के साथ भी बिल्कुल वर्क करता है। मैं यहाँ पर आपको यहाँ पर टेक्स्ट अलाइन सेंटर करके दिखाता हूँ। मैंने यहाँ पर फाइल को सेव किया। ये देखिए हमारा टेक्स्ट जो है वो हर साइड से, दोनों साइड से बैलेंस में है। मैं इसकी विड्थ 800 कर देता हूँ। फाइल को सेव किया और ये देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा है बैलेंस टेक्स्ट जो है हमारा टेक्स्ट अलाइन के साथ भी प्रॉपर वर्क करता है। अब मैं यही property text-wrap आपको पैराग्राफ के साथ चेक कराता हूँ। तो उसके लिए मेरे को यहाँ पर क्या करता हूँ, सबसे नीचे मैं जाता हूँ, यहाँ पर एक पैराग्राफ ले लेता हूँ और पैराग्राफ के अंदर मैं 100 वर्ड्स का एक डमी पैराग्राफ डाल देता हूँ। ये देखिए अब इसके बाद मैं इसमें से कुछ स्टाइलिंग भी कर लेता हूँ इसकी। तो यहाँ पर मैं इनलाइन स्टाइल कर रहा हूँ। यहाँ पर मैंने स्टाइल प्रॉपर्टी ले ली, इसमें देता हूँ बैकग्राउंड कलर पिंक और इसके बाद इसमें लगा देता हूँ text-wrap balance. ये देखिए अब यही सेम पैराग्राफ मैं डुप्लीकेट कर लेता हूँ और यहाँ पर इसकी वैल्यू कर देता हूँ रैप, जो कि इसकी डिफॉल्ट वैल्यू होती है। तो उसमें कोई चेंज नहीं होगा बेसिकली। ये जस्ट मैं आपको शो करने के लिए दिखा रहा हूँ कि पैराग्राफ पे text-wrap कैसे काम करता है। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये दोनों पैराग्राफ आ रहे हैं, कुछ अभी खास डिफरेंस नहीं दिख रहा है, जबकि ऊपर वाला जो पैराग्राफ है वो रैप तो हो रहा है बैलेंस में। मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करके दिखाता हूँ आपको। यहाँ पर आप देख रहे हैं यहाँ पर जो ऊपर वाला पैराग्राफ है वो बैलेंस हो रहा है। तो यहाँ पर ये स्पेस जो है काफी खाली हो चुकी है। इसी वजह से हम इसे पैराग्राफ के साथ यूज नहीं करते हैं, मोस्टली हम इसे हेडिंग के साथ ही यूज करते हैं, क्योंकि वहीं पर ये थोड़ा अच्छा लगता है। क्योंकि हेडिंग्स में जो टेक्स्ट होता है वो 10 टू 50 वर्ड्स का ही हो सकता है मैक्सिमम, मगर यहाँ पर पैराग्राफ जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं, इसलिए उसमें ये बैलेंस करके कुछ अजीब सा लगता है, क्योंकि राइट साइड में काफ़ी स्पेस आ जाती है। तो पैराग्राफ के लिए बेसिकली रैप प्रॉपर्टी ही जो है वो ही यूजफुल है। अगर आप उसे नहीं भी देंगे तब भी ये ऐसे ही दिखेगा।
तो होप सो आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा कि रैप जो हमारे पास ये प्रॉपर्टी आई है text-wrap, ये कैसे काम करती है, इसकी तीनों वैल्यूज कैसे काम करती हैं, रैप, बैलेंस और नो रैप।
होप सो आपको ये हमारा वीडियो tutorial अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए। अगर आप ऐसे ही रेगुलर अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल yahoobaba को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.